हेलो बच्चों, मैं आराधना वर्मा आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल Hindi ki Padhai पर स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज हम लोग कक्षा 5 का Hindi बुक Rimjhim 5 का पाठ नंबर 6 Hindi Ka Safar, उसका शब्दार्थ सहित संपूर्ण पाठ की व्याख्या देखने जा रहे हैं। बच्चों, आप लोग तो जानते ही होंगे कि पोस्ट ऑफिस में चिट्ठी आता और जाता है। तो यहाँ आप पिक्चर में देखिए, एक पोस्ट बॉक्स है, जिस पोस्ट, पोस्ट बॉक्स में आप क्या करते हैं, आप चिट्ठी डालते हैं कहीं पर भी चिट्ठी पहुँचाने के लिए। वो चिट्ठी कौन ले लेता है, इस पोस्ट बॉक्स से निकाल करके और पोस्टमैन ले लेता है। फिर इस चिट्ठी को ले जा कर के पोस्ट ऑफिस में छांट छांट कर अलग करता है किस इलाके का चिट्ठी है, और उस तरह से वो फिर वो चिट्ठी आपके घर तक पहुंचाता है। तो आज हम लोग इस कहानी में, जिसका कि नाम है चिट्ठी का सफर, इस कहानी में हम लोग चिट्ठी की उसी सफ़र, यानी सफ़र का मतलब होता है यात्रा। तो यात्रा क्या होता है बच्चों, जैसे कि हम एक जगह से दूसरी जगह पर कहीं जाते हैं तो उसको हम लोग यात्रा बोलते हैं। तो ठीक इसी तरह से जब आप चिट्ठी डालते हैं तो वो चिट्ठी आप जहाँ डालते हैं वहाँ से होता हुआ उस जगह पर पहुँच जाता है जिस जगह पर पहुँचाने के लिए आप उस चिट्ठी को डालते हैं। तो इस तरह से चिट्ठी भी एक लंबा सफ़र तय करता है। और जैसे आप यात्रा करते समय बहुत सारे परिवहन का इस्तेमाल करते हैं, गाड़ियों का इस्तेमाल करते हैं, इसी तरह से चिट्ठी भी जो है वो बहुत सारे परिवहन के आ, साधन के द्वारा एक जगह से दूसरे जगह पर पहुंचाया जाता है। तो आज इस कहानी में हम लोग वही सब कुछ देखने जा रहे हैं। तो इस कहानी का नाम क्या है? इसका नाम है चिट्ठी का सफर। सफ़र यानी कि यात्रा। तो आइए हम लोग इसको, इसकी शुरुआत करते हैं, इस कहानी को हम लोग पढ़ते हैं। अपनी 10-12 साल की ज़िंदगी में तुमने कुछ पत्र तो लिखे ही होंगे। वे पत्र अपने सही पते और समय पर किस तरह पहुँचते होंगे, पहुँचे होंगे? बच्चों, आप 10-12 साल में कुछ जो चिट्ठी लिखे हैं वो अपने सही पता पर, पता का मतलब होता है बच्चों पत्र पर जो आप एड्रेस लिखते हैं, विवरण लिखते हैं, उस पर कैसे वो पहुंच जाते हैं, यह बहुत सी बातों पर निर्भर करता है। जैसे कि चिट्ठी किस स्थान से किस स्थान पर भेजी जा रही है, संदेश पहुंचाने की कितनी जल्दी है, तुमने पूरा और ठीक पता लिखा है कि नहीं, तुमने उस पर डाक टिकट लगाया है कि नहीं, आदि। तो बच्चों, कोई चिट्ठी किसी जगह पर कितनी जल्दी पहुंचेगा, ये बहुत सारी चीज़ों पर निर्भर करता है। चिट्ठी का मतलब क्या होता है, खत या पत्र। और संदेश का मतलब क्या होता है, संदेश का मतलब होता है जो भी आप उस चिट्ठी में खबर या समाचार लिखे हैं तो वो कहीं पर कैसे पहुंचेगा, किस तरह से पहुंचेगा, ये बहुत सारी चीज़ों पर निर्भर करता है कि आपने उस पर जो पता वगैरह लिखा है वो सही है कि नहीं, आपने उसमें जो जितना का डाक टिकट लगना चाहिए वो लगाया है कि नहीं। डाक टिकट का मतलब क्या होता है बच्चों? आपके लिए जो सेवा देता है, आपकी चिट्ठी को पहुंचाने का जो सेवा करता है डाक विभाग, उसके लिए वो एक शुल्क तय करता है। वो शुल्क आपको डाक टिकट के रूप में उस चिट्ठी पर खरीद कर लगाना होता है। अब प्रश्न यह उठता है कि आखिर चिट्ठी पर डाक टिकट लगाया ही क्यों जाता है? तो क्यों लगाया जाता है डाक टिकट? मैंने क्या बोला अभी? उस पर इसलिए डाक टिकट लगाया जाता है ताकि डाक विभाग आपसे अपने सेवा के बदले में शुल्क वसूल कर सके। आखिर चिट्ठी पर डाक टिकट क्यों लगाया जाता है? क्योंकि शुल्क वो डाक विभाग का शुल्क है। पूरे और ठीक पते से क्या मतलब है? तो यहाँ पर जो लिखा हुआ है कि आप पता पूरा लिखे हैं नहीं और ठीक पता लिखे हैं कि नहीं, तो ठीक पता का मतलब क्या होता है बच्चों? ठीक पता का मतलब होता है, ठीक पता का मतलब हो रहा है यहाँ पर जैसे कि सबसे पहले आपको उसमें नाम लिखना चाहिए, नाम के बाद उसमें क्या होना चाहिए, मकान नंबर होना चाहिए, वो लिखेंगे आप। फिर गली मोहल्ला जहाँ पे ये चिट्ठी पहुँचेगी उस गली का एड्रेस, जहाँ पे चिट्ठी जाएगी उसका शहर, उस ज़िला का नाम, उस राज्य का नाम और फिर पिन कोड उस पर लिखा होना चाहिए। तभी ये माना जाएगा कि उस पर लिखा हुआ पता जो है वो सही है। फिर क्या आगे बताया जा रहा है, ज़रूरत पड़ने पर संदेश को जल्दी कैसे पहुंचाया जाए, या तो हम उसको स्पीड पोस्ट से पहुंचा सकते हैं या तार से पुराने समय में पहुंचता था। स्थान बदलने से चिट्ठी के पहुंचने पर क्या असर पड़ता है? अगर आप उस पर जो एड्रेस लिखे हैं वो एड्रेस अगर गलत लिख दिए हों तो भी चिट्ठी लेट से पहुंचेगा, या फिर आप जिसके एड्रेस पे वो चिट्ठी लिखे हैं और वो आदमी अपना स्थान बदल लेता है तो भी वो चिट्ठी उस जगह पे आसानी से नहीं पहुंच पाता, क्योंकि डाकिए को उसका फिर से नया एड्रेस पता करना पड़ता है, उसमें समय लगता है। आगे बोल रहा है, इसमें से कुछ सवालों के जवाब शायद तुम्हारे पास हो, खासकर तुम में से उनमें उनके पास जो डाक टिकटें इकट्ठा करने का शौक़ रखते हैं। तो कुछ बच्चे जो कि डाक टिकट को इकट्ठा करने का शौक़ रखते हैं, उन्हें ये सब कुछ का कुछ ना कुछ तो ज्ञान होगा ही। शौक़ का मतलब होता है वैसी आदत जो आपको अच्छा लगे। फिर यहाँ क्या दिया हुआ है, इन सवालों के जवाब के लिए ज़रा नीचे लिख नीचे दिए गए लिफाफों को गौर से देखिए। तो नीचे दो लिफाफे दिए गए हैं, उनको गौर से देखना है। दोनों पतों को दी गई जगह में लिखना है। पहले हमें लिफाफा देखना है, फिर उस पर जो भी एड्रेस है, जो कुछ लिखा है उसको इस खाली जगह पे लिखना है। तो चलिए हम लोग देखते हैं क्या लिखा हुआ है, जो कि आपको अपने बुक में लिखना है।
तो पहला एक चिट्ठी है, पहला चिट्ठी है जिसमें कि एड्रेस लिखा हुआ है, महात्मा गांधी जहाँ हो वहाँ वर्धा। और एक और लिफाफा है जिस पर एड्रेस में लिखा हुआ है, श्रीमान निदेशक महोदय, राष्ट्रीय शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद, अरविंद मार्ग, श्री अरविंद मार्ग, नई दिल्ली एक एक जीरो जीरो एक छः। तो हम देख रहे हैं कि दोनों में अलग अलग तरह का एड्रेस लिखा हुआ है। तो ऐसा क्यों है, अब हम लोग आगे पढ़ते हैं दोनों में इस तरह से क्यों लिखा हुआ है। ये दोनों पते किस तरह से भिन्न है, भिन्न है मतलब अलग अलग हैं दोनों। गांधी जी को भेजे गए पत्र में पते की जगह पर लिखा है महात्मा गांधी जहाँ हो वहाँ वर्धा, जबकि लिफाफे पर इमारत या संस्था से लेकर शहर तक का नाम लिखा हुआ है। इमारत का मतलब होता है बच्चों मकान या जो घर है या जो संस्था है उसका पूरा एड्रेस लिखा हुआ है। पते में सबसे छोटी भौगोलिक इकाई से शुरू करके बड़ी की ओर बढ़ते हैं। छोटी से बड़ी भौगोलिक इकाई का मतलब यह हुआ कि घर के नंबर के बाद गली मोहल्ले का नाम, फिर गांव और कस्बे का नाम, शहर के जिस हिस्से में है उसका नाम, फिर गांव या शहर का नाम, और उसके बाद शहर के नाम के बाद लिखे अंक को पिन कोड कहते हैं। तो यहाँ पर हम लोगों ने देखा था इस पेज में कि यहाँ पर सबसे पहले हम कहाँ से शुरू किए थे, सबसे पहले हम लोग नाम से शुरू किए थे, फिर उससे बड़ा जो भौगोलिक होता है चीज़ क्षेत्र, मकान, उसका नंबर, फिर उससे बड़ा भौगोलिक भौगोलिक स्थान गली या मोहल्ला होता है, फिर उससे बड़ा भौगोलिक जो होता है क्षेत्र या स्थान वो होता है शहर, जिला या राज्य, फिर उसके बाद लास्ट में पिन कोड लिखना होता है। जैसा कि इस एड्रेस में आप लोग देख रहे हैं, इसमें उसी तरह से ये सब कुछ लिखा हुआ है। फिर आगे क्या बोल रहे हैं, <clears throat> हर जगह को हर जगह को एक पिन कोड दिया गया है। यह सोचने लायक बात है कि आखिर पिन कोड की ज़रूरत क्या है। तो इसमें जो अंक लिखा गया है छः अंक, ये छः अंक, इस छः अंक की ज़रूरत क्या होती है, पिन कोड क्यों डाला जाता है। हमारे देश में अनेक ऐसे कस्बे, गांव, शहर हैं जिनके नाम एक जैसे हैं। पते के बाद पिन कोड लिखने से गंतव्य स्थान का पता लगाने में डाक छांटने वाले कर्मचारियों को मदद मिलती है और पत्र जल्दी बांटे जा सकते हैं। तो पिन कोड क्यों लिखा जाता है बच्चों, क्योंकि हमारे देश में बहुत सारे ऐसे जगह हैं जिनका नाम जो है मिलता जुलता होता है या सेम टू सेम वैसा ही नाम होता है। तो ऐसे में जो ये चिट्ठी जा रहा है ये अपने गंतव्य स्थान पर, यानी कि जहाँ पर जिस मंजिल पर इसे पहुँचना है, गंतव्य का मतलब होता है जिस मंजिल पर इसे पहुँचना है उस जगह तक पहुँचे सही से, इसके लिए हमें पता करना होता है कि एक ही नाम वाले ये दोनों जगह कैसे अलग हैं। तो इसीलिए हम लोग पिन कोड उसमें डालते हैं। पिन कोड क्या है हम लोग आगे देखते हैं।
पिन कोड की शुरुआत 15 अगस्त 1972 को डाक तार विभाग ने पोस्टल नंबर योजना के नाम से की थी। तो पिन कोड की शुरुआत किस नाम से हुई थी? पोस्टल नंबर योजना के नाम से, जो कि डाक विभाग के द्वारा शुरू किया शुरू किया गया था। और कब ये शुरू हुआ? 15 अगस्त 1972 को। जाहिर है कि गांधी जी को मिले इस पत्र पर और उन्हें मिले किसी भी पत्र पर पिन कोड, ऊपर जो आप लेटर देख रहे हैं यहाँ पर गांधी जी का, इस पर पिन कोड नहीं है। और इसी तरह से गांधी जी को जो भी पत्र दिया गया था उस समय, उन सब में से किसी में भी पिन कोड नहीं होता था। क्यों नहीं होता था बच्चों? क्योंकि गांधी जी को जो भी लेटर लिखा गया है वो तो उन्नीस सौ सैंतालीस, जबकि हमारा देश स्वतंत्र नहीं हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस, उससे पहले का सारा लेटर है। लेकिन ये जो योजना शुरू हुआ पिन कोड वाला, वो तो हुआ है उन्नीस सौ बहत्तर में, तो इसलिए पहले वाली चिट्ठियों में पिन कोड नहीं होता था, उससे पहले पिन कोड का प्रचलन ही नहीं था। अब पिन कोड क्या होता है इसको हम लोग देखते हैं। तो पिन कोड क्या होता है बच्चों? पिन शब्द पोस्टल इंडेक्स नंबर का छोटा रूप है। पिन, पिन मतलब होता है पी आई एन, पिन। तो ये क्या होता है? पी से पोस्टल, आई से इंडेक्स और एन से नंबर। तो इसका ये एब्रीविएशन यानी छोटा रूप है। किसी भी जगह का पिन कोड छः अंकों का होता है। हर अंक का एक खास स्थानीय अर्थ होता है। जैसे यहाँ आप देख रहे हैं छः अंक का पिन कोड है और हर एक अंक इसमें जो लिखा हुआ है वो एक खास स्थान को बताता है। उदाहरण के लिए एन सी ई आर टी को भेजे गए लिफाफे पर लिखा अंक है ये, ये पिन कोड है उस पर लिखा हुआ। इसमें पहले स्थान पर दिया गया अंक यह बताता है कि यह पिन कोड दिल्ली, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, जम्मू कश्मीर का है। यानी इनमें से किसी एक राज्य का यह पिन कोड है। ये इसमें छपा हुआ पहला अंक जो है, पहला जो अंक है इसमें छपा हुआ एक वो दर्शाता है। आगे क्या है, इसके बाद एक के बाद इसमें लिखा हुआ है दस। तो ये दस जो है ये, ये क्या दर्शा रहा है? यह तय करता है कि यह दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के उप क्षेत्र दिल्ली का कोड है। उसके आगे फिर क्या लिखा हुआ है, अगले तीन अंक यानी कि जीरो वन सिक्स ये जो लिखा हुआ है वो है दिल्ली उप क्षेत्र के ऐसे डाकघर का कोड है। ये डाकघर का वहाँ का कोड है जहाँ से डाक बांटी जाती है उस क्षेत्र में। अब तुम्हारे स्कूल जहाँ पर हैं उस इलाके का पिन कोड पता करो। तो जहाँ पर आपका स्कूल है बच्चों वहाँ का पिन कोड आपको पता करना है। अपने घर के इलाके का पिन कोड भी पता करो। पिन कोड की जानकारी डाकघर से प्राप्त की जा सकती है। डाकघरों में टेलीफोन डायरेक्टरी की तरह पिन कोड डायरेक्टरी भी मिलती है। तुम्हारे इलाके का पिन कोड तो तुम्हारे मोहल्ले में लगे लेटर बॉक्स पर भी लिखा होगा। तो आप अगर अप, अपने आसपास के <clears throat> किसी पोस्टल बॉक्स पे आप देखेंगे तो वहाँ पर भी आपको दिखेगा कि वहाँ पर इस तरह से आप देखेंगे कि पिन कोड लिखा रहता है हर एक एरिया के पोस्ट बॉक्स पे, जैसा कि आप इसमें भी देख रहे हैं। तो आपके इलाके का आपको पिन कोड उससे भी पता चल सकता है। फिर अगला क्या बोल रहा है पॉइंट, प्रमुख जगहों शहरों के पिन कोड नंबर तुम्हें कहाँ कहाँ मिल सकते हैं। अगर आपको पता नहीं है जो स्पेशल कोई जगह है या टाउन है उसका पिन कोड, तो आप कहाँ से लेंगे, उसके लिए बच्चों यहाँ पे आंसर है इंडियन पोस्टल वेबसाइट से आपको मिल सकता है। साथ ही साथ आप डाकघर में जा कर के वहाँ पर जो पिन कोड डायरेक्टरी है उससे भी आप ये सब कुछ पता कर सकते हैं। फिर आगे क्या बोला जा रहा है, टिकट संग्रह का शौक़ काफ़ी लोकप्रिय है। तो कई लोग टिकट जो है कलेक्शन का उसका उनको शौक़ होता है। धीरे धीरे इसमें संग्रह का मतलब क्या होता है, कलेक्शन करना यानी जमा करना कोई भी चीज़। धीरे धीरे इसमें टिकट संग्रह के अलावा डाक से जुड़ी और भी बहुत सी चीज़ें शामिल हो रही हैं। तो डाक विभाग से जुड़े हुए और दूसरे इन्फॉर्मेशन को भी लोग आजकल कलेक्ट करने लगे हैं। इसको डाक का विज्ञान कहना गलत नहीं होगा। तो ये क्षेत्र अब इतना बड़ा हो गया है डाक विभाग से जुड़ी जानकारियों को इकट्ठा करने का कि इसको आप अगर विज्ञान का रूप भी दे देंगे, विज्ञान भी कहेंगे, साइंस भी, तो ये कोई गलत नहीं होगा। क्या तुम जानते हो कि इस विज्ञान को क्या नाम दिया गया है? पता करो और यहाँ लिखो। तो बच्चों इसका आंसर मैं यहाँ पर लिख के रखी हुई हूँ। ये जो विज्ञान होता है जिसमें कि डाक विभाग से जुड़े हुए चीज़ों को संग्रह किया जाता है उसको बोलते हैं फिलेटली। इसको फिलेटली कहा जाता है, जिसका मतलब होता है डाक टिकटों का संग्रह और अध्ययन। अच्छा, फिर यहाँ हम लोग कहाँ पर रुके थे? जाहिर है कि गांधी जी को मिले इस पत्र पर और इन्हें उन्हें मिले किसी भी पत्र पर पिन कोड का इस्तेमाल नहीं किया गया था। फर्क सिर्फ पिन कोड का ही नहीं है, समय के साथ डाक सेवाओं में निरंतर बदलाव और विकास होता रहा है। तो उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ बहत्तर के बीच में सिर्फ पिन कोड में ही बदलाव नहीं आया कि एक नया पिन कोड जैसा एक इन्वेंशन हुआ, आविष्कार हुआ, जिससे कि डाक विभाग बहुत अच्छा काम करने लगा, बल्कि यहाँ बोला जा रहा है कि डाक विभाग में और भी निरंतर, निरंतर का मतलब होता है लगातार, कई बदलाव और विकास यानी डेवलपमेंट हुए। बहुत पुराने समय में कबूतरों के द्वारा संदेश भेजे जाते थे। यह संदेशवाहक कबूतरों की बात हो, यहाँ जब संदेशवाहक कबूतरों की बात हो रही है तो उन इंसानों की बात कैसे ना हो जो ऐसे समय से डाक पहुंचाने का काम करते हैं जब संचार और परिवहन के साधन बेहद सीमित थे।
बात हो रही है उन हरकारों की जो पैदल ही आम आदमी तक चिट्ठी पत्री पहुंचाने का काम करते थे। तो बच्चों यहाँ पर संदेश वाहक, संदेश वाहक का मतलब होता है वैसे लोग जो कि खबर या संदेश एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाने का काम करते हैं, उनको संदेश वाहक कहते हैं। तो संदेश वाहक के रूप में पुराने समय में बहुत समय तक कबूतरों का इस्तेमाल किया जाता था। तो केवल कबूतर ही नहीं बल्कि पुराने समय में कुछ इंसान भी ऐसे होते थे जो खबर को एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाते थे। कैसे तो दौड़ते हुए चलते हुए वो जाते थे एक जगह से दूसरे जगह और ये काम करते थे। उन लोगों को कहा जाता था हरकारा। हरकारा मीन्स ऐसे व्यक्ति, ऐसे इंसान जो दौड़ कर या चल करके खबर को एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाते थे। अच्छा, इसके अलावा यहाँ पर कुछ शब्द हैं कठिन शब्द, जैसे कि संचार। संचार का मतलब बच्चों होता है जिस माध्यम से संदेश एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाया जाता है उसको संचार माध्यम कहते हैं। परिवहन का मतलब होता है कोई भी ऐसा साधन जिसके द्वारा कि सामान या किसी व्यक्ति को या किसी जानवर को एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाया जाए, उस साधन को हम लोग परिवहन कहते हैं। सीमित का मतलब होता है जो कि बहुत कम हो, लिमिटेड हो। हरकारों का मतलब वैसे इंसान जो कि चलकर या दौड़कर पत्र एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाते थे। तो आगे देखते हैं, उन हरकारों की जो पैदल ही आम आदमी तक चिट्ठी पत्री पहुंचाने का काम करते थे। राजा महाराजाओं के पास घुड़सवार हरकारे हुआ करते थे। ऐसे आम आदमी जो होते थे उनके पास तो ऐसे हरकारे ऐसे हरकारे होते थे जो कि पैदल ही चल कर के पहुंचते थे, क्योंकि वो तो आम आदमी के हरकारे होते थे तो दौड़ कर या पैदल ही चलते थे। पर आगे क्या बोला जा रहा है, राजा महाराजाओं के पास घुड़सवार हरकारे हुआ करते थे, यानी ऐसे इंसान जो कि घोड़े पर चढ़ करके बड़ी तेज़ी से संदेश पहुंचा दे। हरकारों को ना सिर्फ हर तरह की जगहों पर पहुंचना होता था बल्कि डाक की रक्षा भी करनी होती थी। तो वो केवल दुर्गम स्थानों पर ऐसे जगहों पे सिर्फ नहीं पहुंचते थे जहां के कोई परिवहन नहीं पहुंच सकता था, बल्कि उनको साथ ही साथ अपनी और उस संदेश की भी रक्षा रक्षा का ख्याल करना पड़ता था। डाकू लुटेरों, जंगली जानवरों की चपेट में आने का डर हमेशा बना रहता था। आज भी भारतीय डाक सेवा दुर्गम, दुर्गम का मतलब होता है ऐसी जगह जहाँ पर कि किसी भी परिवहन का जाना काफ़ी मुश्किल हो, मुश्किल जगह। वह पहाड़ी इलाकों तक डाक विभाग डाक पहुंचाने के लिए हरकारों पर निर्भर करता है। तो आज भी जो है हमारा इतना डेवलपमेंट के बाद भी जो इंडियन पोस्टल होता है सिस्टम, वो बहुत जगहों पर जो कि दुर्गम जगह है वहाँ पर आज भी पहाड़ी जगहों पे हरकारों के द्वारा ही संदेश को या चिट्ठी को पहुँचाने का काम करते हैं। ऐसे कौन से जगह हैं? जम्मू कश्मीर के लद्दाख खंड में पदम ऐसा जगह है जिसको जंस्कार भी कहते हैं, जैसा कई जगह है जहाँ हरकारे डाक पहुँचाते हैं।
आगे फिर क्या है, आजकल तो संदेश भेजने के नए नए और तेज़ साधन आसानी से उपलब्ध हो गए हैं। तो आज तो बहुत तेज़ हो गया है सब कुछ। डाक बांटने में हवाई जहाज़, पानी के जहाज़ और जाने कौन कौन से साधन इस्तेमाल किए जाने लग किए जा रहे हैं। तो आज तो किसी भी क्षेत्र में हम संदेश पहुंचा सकते हैं। इसके लिए हम चाहे तो हवाई जहाज़ इस्तेमाल करें, पानी जहाज़ इस्तेमाल करें या और कई साधन जो कि आजकल मौजूद हो गए हैं। डाक विभाग भी पत्र, मनी ऑर्डर के साथ साथ ईमेल, बधाई कार्ड आदि लोगों तक पहुंचाने लगे हैं। तो पहले तो जो डाक विभाग था वो सिर्फ वो सिर्फ क्या करता था, पत्र और मनी ऑर्डर, यानी कि केवल लेटर और मनी ऑर्डर। मनी ऑर्डर का मतलब क्या होता है बच्चों, डाक विभाग के द्वारा एक जगह से दूसरे जगह तक पहुंचाया जाने वाला पैसा। तो सिर्फ पत्र या मनी ऑर्डर ही पहुंचाया करता था, लेकिन आजकल क्या करने लगा है डाक विभाग, वो ईमेल भी पहुंचाने लगा है, बधाई का कार्ड भी लोगों तक पहुंचाने लगा है। कबूतरों की उड़ान से लेकर हवाई डाक सेवा तक का सफ़र दिलचस्प करने वाला है। तो पत्र का जो ये सफ़र, ये यात्रा हम इस कहानी में देख रहे हैं, जिसमें हम देखें कि कबूतर से, जब पुराने समय में कबूतर से संदेश भेजा जाता था और आजकल हवाई जहाज़ से भेजा जा रहा है। तो पत्र का ये जो यात्रा है, ये यात्रा बहुत ही दिलचस्प है। दिलचस्प का मतलब होता है बहुत ही रोचक है ये, दिलचस्प मतलब रोचक रहा ये यात्रा पत्रों का। यह सोचकर आश्चर्य होता है कि कबूतर जैसा पक्षी संदेश वाहक भी हो सकता है। कबूतर की कई प्रजातियां होती हैं और ये सभी संदेश लाने ले जाने का काम नहीं कर सकती। हालांकि कबूतर को यूज तो करते हैं, बहुत समय से उपयोग में लाते हैं पत्रों को लाने ले जाने में, लेकिन सभी कबूतर ऐसा नहीं करते हैं। कौन करते हैं? गिरहबाज या हुमर वह प्रजाति है जिसे प्रशिक्षित करके डाक भेजने का काम में लाया जाता है। तो दो तरह के कबूतर होते हैं, एक गिरहबाज। गिरहबाज वो कबूतर होते हैं जो कि उड़ते समय उलट पुलट करके वो अपना कलाबाजी खाते हुए पत्र को लेकर के पहुंचते हैं, और वो हुमर भी एक कबूतरों की प्रजाति है। इनको क्या किया जाता है? इनको प्रशिक्षित किया जाता है, इनको ट्रेंड किया जाता है। प्रशिक्षित का मतलब होता है बच्चों किसी काम को अच्छी तरह से सिखाना। आखिर कबूतर अपना रास्ता ढूंढ कैसे लेते हैं? तो बोल रहा है कि यहाँ पर कि कबूतर तो पहुँचाते हैं चिट्ठी, लेकिन आखिर वो कैसे पहुँच जाते हैं अपने गंतव्य स्थान पे? गंतव्य स्थान का मतलब होता है वो मंजिल जहाँ पर कि उनको जाना है। फिर आगे बोला जा रहा है, उन प्रवासी पक्षियों के बारे में सोचो और पता करो कि वे कैसे सैकड़ों मीलों का रास्ता और सही जगह तय कर लेते हैं। साथ ही साथ केवल कबूतर ही नहीं, कई ऐसे पक्षी हैं जो कि एक जगह से दूसरे जगह बड़ी आसानी से रास्ता को ढूंढते हुए पहुंच जाते हैं, जिसमें कि प्रवासी पक्षी भी आते हैं। प्रवासी पक्षी कौन होते हैं? प्रवासी पक्षी ऐसे पक्षी होते हैं जो कि कुछ खास मौसम में, जबकि उनका आवास स्थान का वातावरण उनके लिए सूटेबल नहीं होता है, उपयुक्त नहीं होता है, तो उड़ करके एक दूसरे वातावरण वाले आवास स्थान पर चले जाते हैं जो उनके लिए उपयुक्त होता है। फिर जब उनके अपने आवास का वातावरण सही हो जाता है तो उड़ करके वापस अपने पहले वाले आवास में लौट आते हैं। तो ऐसे पक्षियों को प्रवासी पक्षी कहते हैं, जो कि कुछ दिन एक जगह पर बिताते हैं और कुछ दिन दूसरे जगह पे बिताते हैं। यहाँ पर अब हम लोग देखेंगे बच्चों, यहाँ जो कबूतर है, कबूतर पत्रवाहक का काम करते हैं, उसके बारे में कुछ खास जानकारी दिया गया है। उड़ीसा पुलिस खास तौर पर हुमर कबूतरों का इस्तेमाल राज्य के कई दुर्गम इलाकों में संदेश पहुंचाने के लिए कर रही है। कानून व्यवस्था संकट और कई अन्य मौक़ों और अन्य मौक़ों पर संदेश के लिए ये कबूतर बहुत ही उपयोगी साबित हुए हैं। तो उड़ीसा का जो पुलिस विभाग है वो बहुत कई कबूतरों को, खास करके हुमर कबूतर की जो प्रजाति होती है उसको संदेश पहुंचाने में काम करते हैं, खास करके ग्रामीण क्षेत्रों में जहाँ पर कि कुछ खास समय में वो कोई संदेश पहुंचाने में सफल नहीं हो पाते हैं। ऐसे में वो कबूतर का सहारा सहारा लेते हैं। कबूतर की संदेश सेवा बहुत सस्ती और आ, सस्ती है और उन पर ख़ास खर्च नहीं आता है। कबूतर पर ज़्यादा खर्च भी नहीं आता है, इसलिए उनकी सेवा लेना डाक विभाग के लिए बहुत आसान होता है। इन कबूतरों का जीवन पंद्रह से बीस साल का होता है। पंद्रह से बीस साल ही में ये बस अपना सेवा, इनका जीवन काल पंद्रह से बीस साल ही होता है, लेकिन वो सेवा कितने साल अच्छे से दे पाते हैं और आठ दस साल तक वे बहुत अच्छा काम करते हैं। तो अगर वो स्वस्थ हैं तो आठ दस साल तक वो बहुत अच्छे तरीके से संदेशवाहक का काम कर लेते हैं। स्वस्थ कबूतर एक दिन में एक हज़ार किलोमीटर तक का सफ़र तय कर लेता है। तो वो अगर वो स्वस्थ है तो कितने एक दिन में वो कितने दूर तक उड़ सकता है? एक हज़ार किलोमीटर तक का सफ़र वो कर सकता है। यदि कोई महत्वपूर्ण संदेश पहुंचाना हो तो दो कबूतरों को भेजा जाता है ताकि बाज के हमले जैसी अनहोनी स्थिति में भी दूसरा कबूतर संदेश पहुंचा दे। तो अगर कोई ज़रूरी काम होता है तो उड़ीसा पुलिस क्या करता है, दो कबूतर को भेजता है ताकि अगर बाज का हमला हो और एक कबूतर घायल हो जाए तो भी कम से कम दूसरा जो दूसरा कबूतर है वो उस महत्वपूर्ण संदेश को लेकर के गंतव्य स्थान तक पहुंच जाए, मंजिल तक पहुंच जाए। शायद यह पढ़कर तुम एक ऐसे कबूतर की कहानी पढ़ना चाहो जो विश्व युद्ध में संदेश पहुंचाता था। तो विश्व युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध में एक कबूतर था जो कि संदेश को पहुंचाने का काम किया और काफ़ी मशहूर हुआ। इस कबूतर की कहानी नेशनल बुक ट्रस्ट से अंग्रेजी में छपी एक पुस्तक में दी गई है। तो नेशनल बुक ट्रस्ट जो है वो एक इंग्लिश में एक कहानी जो कि कबूतर पर है वो तैयार किए हुए है। किताब का नाम है ग्रे नेक। ग्रे का मतलब होता है आ, स्लेटी रंग का, स्लेटी रंग का जिसका नेक का मतलब है गला, तो स्लेटी रंग का जिसका गला हो तो प्रायः कबूतरों का गला स्लेटी रंग का होता है, जो कि इस किताब के हीरो का भी नाम है। तो इस किताब का जो हीरो कबूतर है उसका भी नाम ग्रे नेक ही रखा गया है, क्योंकि आम ज़्यादातर कबूतर का ग्रे नेक ही होता है और इस हीरो का भी ग्रे नेक ही था। अगर तुम Hindi में पढ़ना चाहते हो तो क्यों ना नेशनल बुक ट्रस्ट को पत्र लिखो कि वे इस कबूतर को Hindi में भी छापे। तो आपको बोला गया कि अब तो आप लेटर लिखना जान गए, पत्र लिखना जान गए, तो आप इस संस्था को क्यों नहीं लिखते हैं कि आप इस कहानी का Hindi रूपांतरण करके वहाँ पर रखिए ताकि हम लोग भी इसको पढ़ सकें Hindi में। यह रहा उसका पता, नेहरू भवन पाँच, इंस्टीट्यूशनल एरिया, फेज ग्यारह, बसंत कुंज, नई दिल्ली एक एक शून्य शून्य सात शून्य। तो इस पते पे बच्चों आप लेटर लिख सकते हैं। इस तरह से इस कहानी का, चिट्ठी का सफ़र कहानी का व्याख्या समाप्त हुआ। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो आप ज़रूर से वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, कमेंट करें ताकि मैं और अच्छा वीडियो आपके लिए बनाऊं। चैनल पर नए हैं तो आप इसको सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन को दबाएं ताकि मेरा पहला वीडियो बस आपके पास ही सबसे पहले पहुंचे। देखने के लिए धन्यवाद बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।